दोस्तों नमस्कार उज्वल लक्षे यूटूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है आज की इस वीडियो क्लास में हम इन दोनों प्रश्णों को हल करेंगे और हल करते हुए गडित का एक बेहतरी लिंग कॉंसेप्ट सीखने वाले हैं आप देख सकते हैं प्रश्णे हैं प्रतिशत के सवाल प्रश्णे पहला है सुने दसमलोग चार चार प्रतिशत बराबर अब बराबर के बाद यहाँ पर देख सकते हैं आप्शन दिये गए हैं आप्शन A 44 बटा 100 आप्शन B 11 बटा 250 आप्शन C 11 बटा 25 और आप्शन D है 11 ब इस बटा सौख होगा ऐसे सोच करके कई विद्यार्थी परिच्छा में इसी प्रकार से टिक लगा के आ जाते हैं बाद में पता चलता है कि इसका उत्तर तो ये गलत हो गया तो मेरा कहने का मतलब यह है कि competition exam में सवाल के पश्चा जो option दिये रहते हैं वो मिलते जूलते रहते हैं ऐसा लगता है कि हम इसको बिना हल करे ही बना देंगे है ना तो देखे ऐसी गलती ना करना थ्रस हल करके बनाना क्योंकि आप इतने त्यारी करके exam में जाते हैं और छोटी सी गलती आपके लिए नुकस सुन दस्वलो चार चार प्रतिशत इसका दिया गया है तो जब भी प्रतिशत दिया जाया किसी भी संख्या में चाहे उस संख्या दस्वलो में हो भिन्न में हो या पूर्ण संख्या हो आप प्रतिशत को सबसे पहले हटाईए तो प्रतिशत हटाने के लिए क्या कीजेगा वो संक्या को होभी वर troll अर उसके बते में आप कर दीज्ये सौ यहां से प्रतिसाथ हड़ गया ठीक है अब यहां पर देख से enforcement है दस्मलोग चार चार बता सौ है अब उपर का संक्य है अन्श का जो संक्य है उसमें से भी दस्मलोग को हटाईयए तो इसमें से दर्शमलोग हटाना है तो दर्शमलोग हटाने की प्रक्रिया आप लो जानते ही है जैसे की सुने दर्शमलोग चार है तो बटे में एक लिखते हैं फिर सुने लगाते हैं दर्शमलोग बाद एक है चुकि यहां से पहले से ही बटे में सौव है तो आपको क्या क करना है दर्शमलों के बाद जितने अंख है ये एक अंख ये दो अंख तो दर्शमलों को पहले हटा दीजिए ठीक है दर्शमलों के बाद दो अंख थे तो यहाँ पर दो शुन्य और लगा दीजिए बस ठीक है अब क्या कीजेगा काटिए अब इसको आपको काटना है ठीक है तो काटने के लिए देख सकतने है क्या होगा यह दो से जाये गए जायेगा दो दनी चार दो दनी चार और यह हो जायेगा दो पंचे दस उसके अदमा की तीन बार शुन्ने हो जायेगा फिर दो से जायेगा दो एकम दो दो एकम दो अभी हो जायेगा पचास को जायेगा पच तर प्राप्त हो गया कटाने के परश्यात है इसी प्रकार से देख सकते हैं 350 प्रतिशत पराबर ठीक है तो यहाँ पर भी देखेंगे इसमें दिया गया था दर्शमलो वली संख्या यहाँ पर पूर्ण संख्या है ना तो इसको क्या करना है इससे कोई अंतर नहीं होता कि क्या करना है 100 ठीक है अब यहाँ पर देख सकते हैं संख्याएं दर्शमलो या पूर्ण संख्या क्रोप में है इसको आप कटा दीजे नीचे एक सुन्ने काटेंगे उपर एक सुन्ने कटेगा नीचे एक सुन्ने काटेंगे उपर में सुन्ने नहीं है तो यहाँ पर दर्श जुड़े रहेगा उज्वल अच्छ यूटूब चल्ला से नमस्कार